Hello friends, welcome you all guys to my channel. मेरा नाम है कुणाल उनारे और मैं आप सभी को अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। सो, देखो, world trade organisation ये जो हमारा टॉपिक है अभी का है ना, जो अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं इस लेक्चर में। तो देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये world trade organisation को बताने से पहले कि आखिर ये बेसिकली होता क्या है, है ना, इसको बताने से पहले मैं आप सभी के साथ एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा कि इस world trade organisation को हम प्यार से डब्ल्यू टी ओ करके बुलाते हैं, ठीक। और यहाँ पर आपको और एक चीज़ याद रखना है, मैंने यहाँ नोट्स में लिखा नहीं था कि ये जो world trade organisation है ये बना कब था, ठीक। अगर आपके एग्जाम्स में आ गया कि कब बना था तो फिर आपको ही प्रॉब्लम होगी, इसलिए मैं अभी बता देता हूँ। तो ये बना था आपका फर्स्ट जनवरी नाइनटीन नाइन्टी फाइव को, ठीक। तो ये world trade organization basically first January nineteen ninety five को नाइनटीन नाइंटी फाइव को बना था। तो ये world trade organisation क्या होता है, यहाँ पर एक मीनिंग लिखी है, लेकिन इस मीनिंग को बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इसके नेचर के बारे में। नेचर बताऊंगा तो ऑटोमेटिकली आपको world trade organisation की मीनिंग आपको और इजीली समझ में आएगी। तो देखो, सबसे पहला है नेचर कहता है world trade organization deals in trade between nations at global level. देखो, जो world trade organisation है, सबसे पहले तो यार और एक चीज, ट्रेड मतलब आप सभी जानते हैं, नहीं जानते हो तो चैप्टर नाइन जो प्लेलिस्ट में होगी मेरे चैनल में, वहां पर देखिएगा, जहां पर मैंने बहुत अच्छे से बताया ट्रेड का मतलब क्या होता है। ट्रेड मतलब जहां पर आप सामान को बेचते हैं और खरीदते हैं अपनी कंट्री में या बाहर की कंट्री से, उसे हम ट्रेडिंग कहते हैं, है ना। तो देखो, world trade deals in trade between nations at global level. देखो यहाँ पर आप क्या करना, deals in trade at global level, right. अब देखो, इसको मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ, लाइक एजुकेशन, स्कूल नहीं लिखता यहाँ पर, मैं आपको सी बी एस ई से समझाता हूँ। देखो, आपकी कंट्री में आपको पता है कि आप में से बहुत सारे जो पीपल हैं ऑलमोस्ट वो एजुकेशन जो है सी बी एस ई के थ्रू लेते हैं, है ना। मतलब अगर हमारे कंट्री में अगर एजु, एजुकेशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ गई तो उसका सॉल्यूशन कौन निकालेगा, सी बी एस ई निकालेगा। कोई भी इशू क्रिएट हो गया तो आप ब्लेम किसको करेंगे, सी बी एस ई को करेंगे, राइट। अगर आपको कोई मेथड निकालना है तो उस वो सारी चीज क्या करेगी, सी बी एस ई करेगी। मतलब एजुकेशन से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन सी बी एस ई के पास रहेगा, है ना। तो सी बी एस ई क्या है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो एजुकेशन को संभालता है।
वैसे ही world trade organisation जो है, जितनी भी सामान आप बेचते हो, खरीदते हो, अगर ट्रेडिंग में कोई भी इशू आ गया, कोई भी इशू अगर बहुत प्रॉब्लम है, मतलब ट्रेडिंग करते करते अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, तो इसका सॉल्यूशन क्या निकालती है, world trade organisation निकालती है। लाइक एजुकेशन से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन सी बी एस ई के पास है, वैसे ट्रेडिंग का जितना भी प्रॉब्लम है उसका solution W T O world trade organization के पास है। तो जैसे सी बी एस ई एक ऑर्गेनाइजेशन है जो एजुकेशन को संभालता है, वैसे ही world trade organisation भी एक ऑर्गेनाइजेशन है जो ट्रेडिंग को संभालता है। ठीक, तो यहाँ पर वही लिखा है, world trade organization deals in trade at global level. देखो ग्लोबल लेवल मतलब जब आप अपना सामान अपनी कंट्री को छोड़ के जब बाहर की कंट्री के साथ लेन देन करते हैं, मतलब बाहर की कंट्री के साथ सामान खरीदते हैं, बाहर की कंट्री को सामान बेचते हैं, तो world trade organisation क्या करता है, वैसी ट्रेडिंग पे डील करता है। जब आप आ, सामान बाहर की कंट्री से बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं, तो उसमें डील करता है, है ना। तो वही लिखा है, world trade organization deal in trade between nations at global level. अब सेकेंड पॉइंट है वो है contract signed by the government to keep trade policies within agreement limits. अब इसका मतलब क्या होता है, देखो ध्यान से सुनना। देखो सपोज करना, ये पॉइंट को बड़ी ध्यान से सुनना, राइट। अगर ये पॉइंट समझ गए तो ये सारे पॉइंट्स समझ में आ जाएगा ऑटोमेटिक। देखो सपोज करना कि एग्जांपल है, यहाँ पर सभी चीज मैंने एज्यूम की है, है ना। देखो इंडिया और दुबई, हम इंडिया में पेट्रोल यूज करते हैं, करते हैं ना, और देखो दुबई जो है वहां पर बहुत सारा पेट्रोल है, मतलब मैं ऐसा कह सकता हूँ कि दुबई में जो पेट्रोल है वो बहुत सस्ता है। तो एक एग्जांपल मान के चलो कि हम इंडिया और दुबई हम दोनों साथ में बैठे, ठीक, मैं इंडिया और दुबई हम दोनों साथ में बैठे, हम इंडिया ने कहा दुबई को कि सर हमें आपकी कंट्री से पेट्रोल चाहिए। क्या चाहिए? पेट्रोल चाहिए, ठीक। तो हमने क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट बनाया। कॉन्ट्रैक्ट कुछ नहीं यार, एक डॉक्यूमेंट होता है, एक पेपर रहता है जिसमें सारी बातें लिखी रहती है कि इंडिया और दुबई हम दोनों आपस में क्या कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं, जिसमें दुबई हमें क्या करेगा, पेट्रोल देगा इसमें, ठीक। अब यहाँ पर और एक चीज नोटिस करना कि इंडिया जो है वो तो दुबई को बोला कि ठीक है यार तुम मुझे पेट्रोल दे, ठीक, ये चीज आपने क्या किया इस कॉन्ट्रैक्ट में लिख दिया। अब इंडिया ने बोला कि दुबई को कि देखो आप जैसे मुझे पेट्रोल दोगे तो पेट्रोल का जो भी पैसा होगा ना वो हम आपको तीन मंथ के बाद देंगे। मतलब जैसे ही तीन मंथ हो गया तो हम आपको तीन महीने में जितना भी पेट्रोल हम लोग ने आपसे लिया उसका पैसा हम आपको देंगे, फिर तीन मंथ, फिर तीन मंथ, ऐसे काम चलता रहेगा। तो दुबई ने क्या भी, तो इंडिया ने क्या किया था, सोच समझ के बोला था। इंडिया ने अपने सिचुएशन के हिसाब से बोला था कि हाँ वो तीन महीने के बाद कैपेबल होगी पैसे देने के लिए, तो वो हमेशा तीन तीन महीने के बाद पैसा देते जाएगी। तो दुबई ने भी क्या किया, वो चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया। उसने बोला ठीक है हम आपको पेट्रोल देंगे और उस हर मतलब जो भी पैसा होगा वह हम तीन तीन महीने के बाद बाद लेते जाएंगे। तो इस चीज़ को भी क्या लिख दिया आपने, लिख दिया, मतलब आपने बेसिकली इस कॉन्ट्रैक्ट में लिख दिया है ना, आ, आपने कॉन्ट्रैक्ट में लिख दिया, राइट। लेकिन अब जी कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया आप दोनों के बीच में, आपने भी साइन किया, दुबई ने भी साइन किया यहाँ पर। अब देखो, अब फ्यूचर में जाके फ्यूचर में जाके दुबई ने बोला कि इंडिया को कि नहीं इस बार हम आपसे दो दो महीने में पैसा लेंगे, ठीक। लेकिन वहीं पर इंडिया ने बोला कि नहीं, हमने तो कॉन्ट्रैक्ट में आपको पहले ही बता दिया था कि जो भी पैसा हम आपको देंगे वो तीन तीन महीने के बाद देंगे। तो दुबई ने बोला कि नहीं आप ऐसा नहीं, अभी आपको हमें दो दो महीने में आपको देना पड़ेगा, अब हम नहीं जानते, ठीक। तो दोनों के बीच में क्या चला, बहुत लड़ाई चला, डिस्प्यूट। दोनों के बीच में क्या चला, डिस्प्यूट चला। डिस्प्यूट मतलब होता है झगड़ा, झगड़ा, ओके झगड़ा, ठीक है, D I S P U T, dispute मतलब झगड़ा। तो दोनों के बीच में झगड़ा चल गया, ठीक। इंडिया ने बोला कि भाई कॉन्ट्रैक्ट में तो तीन महीना है, तो दुबई ने बोला कि नहीं यार अब तुम्हें दो महीना देना पड़ेगा अगर हमसे पेट्रोल लेना है, तो ऐसा बहुत झगड़ा चला। तो यहाँ पर क्या होती है, wto आती है, world trade organisation. क्या करती है, ऐसे झगड़े में आती है और वो सबसे पहले क्या करती है, कॉन्ट्रैक्ट को देखती है। अब वो अगर एग्जाम्पल में क्या, अगर इस एग्जाम्पल को देखेंगे तो इस एग्जाम्पल में world trade organisation ने क्या किया, डॉक्यूमेंट को चेक किया। जैसे ही world trade organisation ने डॉक्यूमेंट को चेक किया तो उससे पता चला कि यार इंडिया तो राइट है, है ना। उसने क्या कहा था कि कॉन्ट्रैक्ट में बेसिकली लिखा क्या था कि दुबई इंडिया को पेट्रोल देगी और इंडिया जो है उसका पैसा तीन तीन महीने में देगा। तो ये चीज wto ने पढ़ लिया, ओके पढ़ लिया। अब wto ने क्या किया, दुबई को स्ट्रिक्टली बोला कि देखो तुम्हें स्ट्रिक्टली ये कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से चलना पड़ेगा, एनी how तुमने साइन क्यों किया जब तुम्हें पता ही था कि तुम्हें दो दो महीने में चाहिए तो तुमने साइन क्यों किया। लेकिन अब तुमने साइन तो कर लिया है, अब तुम्हें कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से चलना पड़ेगा। तो अब दुबई बेचारी कुछ कर नहीं सकती क्योंकि world trade organisation डियर बहुत बड़ी चीज है, है ना। इसके आगे मतलब ट्रेडिंग हो रही है तो आपको world trade organisation के थ्रू ही फॉलो करना पड़ेगा, उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस के थ्रू फॉलो करने पड़ेंगे, उसके ऑर्डर्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे। तो वैसे ही बेचारी दुबई को भी अब कुछ करना नहीं पड़ेगा, बेचारी पीछे हट गई। अब इस पन, अब दुबई भी क्या करने लगी, इंडिया को आ, पेट्रोल देने लगी और इसके साथ साथ तीन तीन महीने में जैसा कॉन्ट्रैक्ट में लिखा था उसके हिसाब से उसे देने लगी। तो आप यहाँ पर नोटिस करना world trade organisation ने क्या किया। अब अगर आप इस पॉइंट को पढ़ेंगे, कॉन्ट्रैक्ट साइन बाय गवर्नमेंट, देखो जब दो जैसे दुबई गवर्नमेंट और इंडिया गवर्नमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, सेम चीज यहाँ भी लिखी, contract sign by the governments to keep trade policies within agreed limits. देखो मतलब जो भी कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है उसके हिसाब से काम करना है। तो ये जो आप देख रहे हैं ना point, to keep trade policies within agreed limits, इसका पॉइंट का मतलब यही है कि मतलब जो भी कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है उसके हिसाब से आपको फॉलो करना पड़ता है। तो world trade organisation ने भी यही किया, उसने कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा और उसके हिसाब से आपको फॉलो करने के लिए कहा। ओके, अब आपको समझ में आ गया कि world trade organisation क्या चीज है। अब थर्ड पॉइंट है world trade organization purpose to liberalize trade. Liberalize मतलब थोड़ा सा फ्रीडम, अब मैं कह सकता हूँ थोड़ा सा फ्रीडम या फिर थोड़ा सा फ्री करना, मैं ऐसा भी कह सकता हूँ, या फिर इंडिपेंडेंट ट्रेड। ठीक, तो world trade organisation का पर्पस क्या रहता है, वो हमेशा ट्रेड क्या चाहती है, फ्री चाहती है, मतलब कभी किसी के बीच में दरार ना आए। ठीक, जो भी ट्रेडिंग हो रही है, लाइक देखो दुबई और इंडिया के बीच में क्या हो गया था, डिस्प्यूट हो गया था, जिसके कारण दुबई ने क्या कर दिया था, इंडिया को आ, पेट्रोल देना बंद कर दिया था, है ना, कुछ समय के लिए। तो world trade organisation बीच में आई और दोनों का डिस्प्यूट को सॉल्व किया और दुबई अब वापस से इंडिया को पेट्रोल देना चालू कर दी, है ना। तो इसका पर्पस ही ये है कि जब भी दो कंट्री के बीच में कुछ भी दिक्कत आती है तो उसका हमेशा मकसद ये रहता है कि उसे हमेशा जो ट्रेड है दोनों के, जो भी दो कंट्री के बीच में ट्रेड है उसको, उसमें क्या रहे, फ्रीडम रहे, फ्री रहे, मतलब आराम से होते रहे, राइट। अब world trade organization settles dispute, settle मतलब वही डिस्प्यूट, झगड़े को क्या कर देती है, शांत कर देती है। Main function is to ensure trade focus on smoothly and freely as possible. ठीक, इसका भी मतलब एक तरीके से ये दोनों पॉइंट का मिक्स है। ये पॉइंट ये कहता है कि जब भी ट्रेड हो तो वो ट्रेड क्या हो, स्मूथली हो, फ्रीली हो, विदाउट कोई डिफिकल्टीज के हो, और वो जो ट्रेड हो एकदम फ्रीली हो, है ना। तो world trade organisation में आपने देखा कि world trade organisation क्या करती है, ग्लोबली करती है काम, जो कि ट्रेड में डील करती है, और जो भी कॉन्ट्रैक्ट में लिखा रहता है उसके हिसाब से world trade organisation क्या करती है, इनकरेज करती है कि वही कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से फॉलो हो, और वो क्या करती है, लिबरलाइज ट्रेड करती है, जितने भी डिस्प्यूट है उसको शांत कर देती है, और ये चाहती है हमेशा है कि जो भी सामान, जो भी ट्रेडिंग हो वो क्या हो, एकदम स्मूथली हो और फ्रीली हो, विदाउट एनी ऑब्स्टिकल्स, ठीक, विदाउट एनी डिफिकल्ट्स ट्रेडिंग होते रहे, है ना। तो अगर अब मैं आपको मीनिंग बताऊं world trade organisation की, तो देखना मीनिंग में वर्ल्ड देखना अब मीनिंग में मैं आपको समझाता हूँ। ग्लोबल, देखो world trade organisation क्या, ये ग्लोबल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। ये क्या, ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, जैसे सी बी एस ई भी एक ऑर्गेनाइजेशन है जो एजुकेशन को संभालती है, वैसे world trade organisation भी क्या है, ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि क्या करती है, ट्रेड को संभालती है। तो वही मैंने लिखा है, world trade organisation क्या है, ग्लोबल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, which deals, जो कि क्या करती है, which deals with the rules and regulations of trade, जो कि क्या करती है, ट्रेड से रिलेटेड जितनी भी डिफिकल्टीज है, जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है, वो world trade organisation क्या करती है, फॉलो करवाती है, ठीक, बिटवीन नेशंस। मतलब जैसा कि एट ग्लोबल लेवल मैंने आपको यही सारी चीज़ों में बता दिया, जब दो कंट्री के बीच में क्लैशेस हो जाता है, डिस्प्यूट हो जाता है, तो world trade organisation के पास कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस रहते हैं, वो उसके थ्रू क्या करती है, जितने भी नेशंस है उसके बीच में जितने भी झगड़े हैं या फिर कोई भी डिफिकल्टीज है, उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस थ्रू के थ्रू वो जितने भी डिस्प्यूट है उसको सेटल कर देती है और ट्रेड ज़्यादा से ज़्यादा स्मूथली करने का पर्पस रखती है, है ना। तो यही चीज़ यहाँ पर मैंने लिखा है, ग्लोबल world trade organisation क्या है, ग्लोबल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि क्या करती है, रूल्स एंड रेगुलेशन ट्रेड के जो है वो नेशंस के बीच में क्या करती है, एक तरीके से आ, अच्छे से प्रॉपरली ट्रेड हो वो उसका ध्यान रखती है, ठीक है। जो कि फर्स्ट जनवरी नाइनटीन नाइंटी फाइव को स्टैब्लिश हुआ था। आपके एग्जाम्स में ही पूछ सकता है कि कब world trade organisation स्टैब्लिश हुआ था, तो आप ये डेट लिख देना, राइट। तो इसी के साथ इस वाली लेक्चर्स कंप्लीट हो गई है। मैं आप सभी से मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में। चलिए bye, enjoy, take care and cheers.